किचन के काम को आसान बनाने के लिए कुछ ऐसे यूनिक tips आपके लिए लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो आप रोज़मर्रे की लाइफ में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चाय पत्ती को मैंने ब्रेड में देखिए फैलाया हुआ है। इसके अलावा फटाफट से रोटी बनाने की एक बहुत ही ज़्यादा यूनिक tips आपके साथ शेयर करूँगी। गैस पे मैंने कटोरी क्यों रखा है, ऐसी बहुत सारी अमेजिंग tips है आज की वीडियो में। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स हमारी पहली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स मेरी पहली tips है रोटी को बनाने को लेकर। फ्रेंड्स क्या होता है, कभी-कभी हमारे घर में ना तीन चार लोग इकट्ठे खाने के लिए बैठ जाते हैं और हमें रोटी उन्हें फटाफट सर्व करनी होती है। तो एक एक रोटी अगर हम बनाएंगे तो हमारा काफ़ी टाइम जाता है। या फिर क्या होता है, मॉर्निंग के टाइम में बच्चों को टिफ़िन बॉक्स हमें फटाफट रेडी करनी होती है, तो भी हमें कभी-कभी जल्दी का काम होता है। तो आप क्या करिए, दो लोइयाँ ले लीजिए और इस तरीके से बीच में ऑयल लगा के दूसरी लोई को इसके ऊपर चिपका दीजिए। अब फ्रेंड्स जैसे कि मैंने दो लोई का बनाया है, दो रोटी बनाऊंगी या दो पराठे बनेंगे, ऐसी आप तीन चार लेयरिंग कर सकते हो ऑयल लगा लगा के, ठीक है। उसके बाद आप एज यूजुअल जैसे आप सेक बेलते हो वैसे आप बेल लो। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, एक साथ आपकी दो रोटी तैयार हो जाती है। अगर आप पराठे बनाते हो तो आपके दो पराठे इससे रेडी हो जाता है। तो बच्चों को आप एक ही बार में जैसे दो पराठे आपको रेडी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इकट्ठा बनाइए, दो पराठे आपके रेडी, बच्चों को रोल करके आप टिफ़िन बॉक्स में दे दीजिए। तो देखिए फटाफट से आपका काम हो जाता है। तो मैं फ़िलहाल आपको दो रोटी बना के दिखा रही हूँ। इससे क्या होता है, हमारा जो टाइम एक रोटी बनाने में लगता है उसी एक उसी टाइम में हमारी दो तीन रोटियां रेडी हो जाती है और बहुत अच्छे से लेयर भी निकल जाती है क्योंकि हमने बीच में इसमें घी ऑयल लगाया होता है। तो इस तरीके से जब भी आपको जल्दबाजी का काम हो या ऐसे भी आपको अपना काम फटाफट से फिनिश करना हो तो आप ये वाला तरीका अपना सकते हो और इससे बहुत अच्छे पराठे भी रेडी हो जाते हैं और बहुत अच्छी रोटियां भी रेडी हो जाती हैं। अब वो आपके ऊपर है कि आप दो लेयर दो रोटियां इकट्ठी बनाना चाहते हो या तीन चार बनाना चाहते हो। तो दोनों तीनों ये तरीके आपके लिए बहुत ही आसान है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। मुझे जब भी जल्दबाजी का काम होता है या मैं मोस्टली पराठे जब भी बच्चों को देती हूँ इस तरीके के राउंड वाले पराठे बनाती हूँ और ये फटाफट से क्विक रेडी हो जाते हैं ये पराठे। अभी देखिए रोटी हमारी मतलब मोस्टली सेका गई है, अब हम इसे सिर्फ फुलाना भर है। तो बस आपको चिमटी से तवे पे उलट पुलट करके थोड़ा सा इसको डन करना है, then आप इस तरीके से फुला लीजिए। आपकी रोटियां बहुत अच्छी फूल के रेडी हो जाती हैं। उसके बाद आप इसमें घी लगाइए, बटर लगाइए और जो भी मेंबर्स हैं उनको आप सर्व कर दीजिए। तो आपका बहुत सारा टाइम भी सेव होता है, फटाफट से रोटियां भी देखिए हमारी रेडी हो जाती है। I hope ये tips आपके लिए यूज़फुल होगा। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली tips है फ्रेंड्स दालों को लेके। फ्रेंड्स क्या होता है, हम दाल वगैरह जब भी लेकर आते हैं ना, ये सब चीज़ें थोड़ी हम ज़्यादा क्वांटिटी में ही लेकर आते हैं, क्योंकि दाल हो गया, चावल हो गया, आटा हो गया, ये सब हम ज़्यादा ही लाते हैं। तो इन सबको हम रखने के लिए जिससे कि ये ख़राब ना हो, स्पेशली दालें वगैरह हो गई, इनमें कीड़े लग जाते हैं अगर हम चार पाँच किलो इकट्ठे ले आते हैं तो, अगर धूप वगैरह ना दिखाएँ तो, या फिर हमें उसमें कुछ दवाइयाँ डालनी पड़ती है।
तो घर ही में इसका एक बहुत ही आसान सॉल्यूशन है। आप थोड़ा सा सरसों का तेल ले लीजिए और उसमें थोड़ी सी डाल दीजिए टर्मरिक हल्दी। फ्रेंड्स, सरसों का तेल और जो हल्दी है दोनों का जो मिक्सचर होता है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है। सरसों का तेल तो आपको पता ही है कितना स्ट्रांग स्मेल करता है और इसकी जो स्मेल होती है ना उससे कीड़े मकोड़े नहीं आते हैं और जो हमारे अनाज होते हैं ना उसमें जाले नहीं लगते हैं। और हल्दी तो आप जानते ही हैं एंटीसेप्टिक होता है। तो जब ये दोनों का आप सोल्यूशन बनाते हैं और अपनी दालों में इसको अच्छी तरह से मसल के रखोगे ना एयर टाइट कंटेनर में, फिर आप देखोगे आपकी जो दालें हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं, कोई भी जाले या कीड़े नहीं लगते हैं। इवन ऐसे करने, ऐसे ना आप राजमा हो गया, छोले हो गया, मटर हो गए, काले चने हो गए, इन सबको भी आप इस तरीके से अगर मिला के रख लोगे ना सरसों तेल और हल्दी में, तो आपकी जो चीज़ें हैं वो ख़राब नहीं होंगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल तरीका है। और सबसे बड़ी चीज़ फ्रेंड्स, हल्दी ऑयल जो है वो हमारे घर ही में ही रहता है, हमें बाहर से कुछ भी इंस्टेंट लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये घरेलू जो तरीके होते हैं फ्रेंड्स, इनको इस्तेमाल करने से हमारा कुछ भी नहीं बिगड़ता है, साथ ही हमारी चीज़ें भी सुरक्षित रहती हैं। तो I hope ये आइडिया भी आपको बेहद पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं हमारी अगली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स, अगली tips के लिए ना हमें एक ब्रेड चाहिए होता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे घर में बहुत सारे ब्रेड्स होते हैं जिन्हें हम खाते नहीं हैं या फिर वो पुराना सा हो जाता है, हमारा मन नहीं करता है, तो उस ब्रेड का आप इस्तेमाल कर सकते हो। और बाय the way आपके पास लेफ्ट ओवर या पुराना ब्रेड नहीं है तो आप कोई नया ब्रेड भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए मैंने ब्रेड ले लिया है और इसे एक प्लेट में रखने के बाद हमें क्या करना है ना, थोड़ा सा कटोरी में पानी ले लेना है और इस ब्रेड पे ना हमको थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर लेना है। पूरा आप इसमें पानी मत डुबोइएगा, बस थोड़ा सा स्पून से आप दो तीन स्पून पानी डाल दीजिएगा, जिससे थोड़ा सा मॉइस्ट रहे, थोड़ा सा ये मतलब गीला गीला रहे, ड्राई सा ना रहे। ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल tips है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना और बहुत ज़्यादा ये। उसके बाद फ्रेंड्स जब ये थोड़ा सा मॉइस्ट हो जाए उसके बाद हमें इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती, जो भी चाय पत्ती आपके घर में अवेलेबल हो वो चाय पत्ती आप इसमें थोड़ा सा डाल दीजिए और उसके बाद उंगलियों से आप इसको स्प्रेड कर दीजिए। और ये ब्रेड और चाय पत्ती का जो हम इस्तेमाल करने वाले हैं ना, उसे देखकर आप चौंक जाएंगे। आपको करना क्या है, इस तरीके से फैलाने के बाद फ्रेंड्स ये जो हमने रेडी किया है ना, जिस जगह पे स्पेशली हम इसका कहाँ इस्तेमाल करेंगे ना, जहाँ पे आ, कहीं भी बैड स्मेल आ रही है या तो इवन आपके किचन में भी अगर बैड स्मेल आ रही है तो आप इसे गैस के ऊपर रख दोगे ना तो आप देखोगे जो भी किचन में बैड स्मेल है उसको ये एब्जॉर्ब कर लेगा। बट इसका सबसे मेन यूज़ जो मैं आज करने वाली हूँ वो करने वाली हूँ फ्रेंड्स फ्रिज के अंदर। क्या होता है फ्रेंड्स, हमारे फ्रिज में ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, मिल्क होता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी स्मेल आती है कभी-कभी। तो अगर आप चाहते हो आपके फ्रिज से कोई भी स्मेल ना आए, एकदम फ्रेश फ्रेश सा रहे, तो आप इस ब्रेड और चाय पत्ती का जो हमने बनाया है ना, इस प्लेट को आप रख दीजिए। फ्रेंड्स, आप चाहो तो चाय पत्ती की जगह जो मीठा सोडा होता है उसे भी स्प्रिंकल करके रख सकते हो, बट मुझे चाय पत्ती का जो स्मेल है वो काफ़ी अच्छा लगता है और इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है और प्लस आपकी जो बैड स्मेल फ्रिज में कोई भी आ रही हो वो सारी को ये एब्जॉर्व कर लेता है। तो तीन से चार घंटे आप इसे इस तरीके से छोड़ दीजिए, फिर आप खोल के देखिएगा आपका फ्रिज एकदम एकदम बहुत ही अच्छा सा स्मेल करेगा, कोई भी गंध नहीं आएगी। तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है ये tips, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स हमारी अगली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स अगली tips है मेरी गैस को लेके। तो फ्रेंड्स गैस का जो ये वाला लिड होता है वाइट वाला, काफ़ी टाइट होता है। तो इसे ओपन करने के लिए आप एक कोई भी फोक ले लीजिए, स्पून ले लीजिए या फिर उसके पीछे का पोर्शन ले लीजिए और इसे पकड़ के आप थोड़ा सा पुश करेंगे तो आपका ये ढक्कन बहुत अच्छे से निकल जाता है। अदरवाइज़ ये इतना टाइट होता है ना, निकालते निकालते ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आप जब भी फोक का इस्तेमाल करोगे स्पून के पीछे वाले पोर्शन से बहुत ईजिली निकल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली tips ये है कि जब भी आप गैस लेकर आएँ, जब भी आपके घर नया गैस आए तो आप एक कटोरी का इस्तेमाल ज़रूर करें। कटोरी मतलब कटोरी में पानी का इस्तेमाल, ठीक है। आपको करना क्या है, थोड़ा सा चम्मच से पानी ले लेना है कटोरी से और आपको ना ये जो होल है ना, इस होल में डालना है। इस पानी को डालने से क्या होगा फ्रेंड्स, आपको ये चेक करना बहुत ज़रूरी है कि आपके गैस में कोई लीकेज तो नहीं है। तो जब भी न्यू गैस आए आप इस तरीके से थोड़ा सा पानी डालिए। अगर आपका गैस लीकेज होगा तो इसमें से बबल्स निकलेंगे और अगर लीकेज नहीं होगा तो कोई भी एक्शन रिएक्शन नहीं होगा। तो कभी भी गैस जब भी आपके घर में न्यू आए ना, आप थोड़ा कटोरी से चम्मच से पानी ज़रूर डाल के देखें। ये सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छा होता है और ये हमें करना ही चाहिए। तो आज की वीडियो बस यहीं तक थी। I hope आपको पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.